नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः target with Alok online institute में। मैं गौरव रंजन, आपका भूगोल पर्यावरण एक्सपर्ट, आपका स्वागत करता हूँ। उत्तर प्रदेश में एक बड़ी भर्ती परीक्षा जिसका नाम है Block Education Officer यानी BEO, खंड शिक्षा अधिकारी का माहौल बना हुआ है। तेरह वर्ष के बाद यह परीक्षा आई है। तेरह वर्ष के बाद ये परीक्षा आयोजित की जा रही है और सबसे अहम बात, यह परीक्षा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित की जाएगी और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित होने वाली इस परीक्षा में जीएस एक महत्वपूर्ण रोल निभाएगा। अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो इस परीक्षा में आपसे 120 प्रश्न पूछे जाएँगे और उन 120 प्रश्नों के लिए 300 नंबर निर्धारित किए गए। अगर इस हिसाब से हम देखें तो हमारा एक क्वेश्चन जो है वो 2.5 नंबर का हो जाता है। एक क्वेश्चन कितना हो जाता है तो एक क्वेश्चन हमारा हो जाएगा 2.5 का, 2.5 मार्क्स का आपका एक नंबर होगा। इस परीक्षा को पास करने के लिए आपको जीएस पर अपनी मजबूत पकड़ बनानी होगी, साथ ही साथ मैथ और रीजनिंग भी आपसे पूछा जाएगा। तो मैथ, रीजनिंग और जीएस, और जीएस में आप जानते हैं पांच पार्ट हैं हमारे, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी के साथ एनवायरनमेंट है, उस साइंस हो गया आपका, इकोनॉमिक्स हो गया और आपका पॉलिटी हो गया, साथ ही साथ करंट अफेयर्स, उसके बाद मैथ और रीजनिंग। इतना कुछ सिलेबस है आपका ये प्रारंभिक परीक्षा का, ये सिलेबस हो जाता है। अगर हम बात करते हैं इस परीक्षा के पैटर्न को लेकर तो तेरह वर्षों के बाद आयोजित होने वाली है। अभी इसका स्पष्ट कोई हमारे पास आकलन है केवल कि इस परीक्षा में इतने प्रश्न आने हैं, किस भाग से किसने कितने प्रश्न आने हैं। अगर इस बात को देखा जाए तो लोक सेवा आयोग के हम जितनी भी परीक्षाएं लोक सेवा आयोग आयोजित कराता है उसको हम देख सकते हैं। अभी हाल ही में 15 दिसंबर को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा पीसीएस प्रीलिम्स 2019 का एग्जामिनेशन हुआ और आप उसमें देख सकते हैं। अगर आप उस एग्जाम को अगर देखेंगे तो भूगोल, भूगोल के साथ साथ पर्यावरण और पर्यावरण के साथ साथ इतिहास, उसके बाद सामान्य विज्ञान और करंट अफेयर्स, ये चार पोर्शन ऐसे थे जहां से बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछे गए। अगर बात करूं मैं अपने सब्जेक्ट की भूगोल की, तो भूगोल से क्वेश्चन पूछे गए हैं, मैप पर आधारित पूछे गए हैं, मानचित्र पर आधारित यहां से प्रश्न पूछे गए हैं। साथ ही साथ एनवायरनमेंट से भी कई सारे प्रश्न मिल गए थे। अगर हम परीक्षा को लेकर देखते हैं कि एक पैटर्न क्या रहेगा तो लोक सेवा आयोग यह भर्ती करा रहा है। मैं बार-बार लोक सेवा आयोग पर जोर क्यों दे रहा हूं, क्योंकि आपको कुछ समझाना चाहता हूं।
इलाहाबाद या कहीं भी तैयारी करने वाले बच्चे या विद्यार्थी अगर देखें तो पिछले दो वर्ष के पहले यानी 2019 और 2018 के पहले की अगर आप परीक्षाओं को देखते हैं तो 2017, 16 और 15 में अगर आप परीक्षा को देखेंगे, पीसीएस की परीक्षाओं को या अन्य परीक्षाओं को जो आयोग हमारा कराता है, उसमें आप देखेंगे कि रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं। 30 से 40 प्रतिशत हमें रिपीटेड क्वेश्चन मिल जाते हैं। लेकिन 2018 और 2019 की पीसीएस प्रीलिम्स परीक्षा को आप देख लीजिएगा, कहीं से भी रिपीटेड क्वेश्चन नहीं आए हैं। इवन इस बार भी कोई भी क्वेश्चन रिपीटेड नहीं है, दो चार प्रतिशत क्वेश्चन रिपीटेड है बस, और कोई भी क्वेश्चन रिपीटेड नहीं है। कहने का तात्पर्य है कि कुछ लोग ऐसे भी आपको मिलेंगे जो आपसे कहेंगे कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को देख लीजिएगा, उनसे आपका हो जाएगा। हो जाएगा या नहीं हो जाएगा वो इतनी स्पष्ट भविष्यवाणी नहीं कर सकते हैं। आपको परंपरागत प्रश्नों को तो पढ़ना ही है जो आए हैं, साथ ही साथ नए प्रश्नों को भी पढ़ना है जो नए प्रश्न बनाए जा रहे हैं, जो नए प्रश्न करंट पर आधारित बनाए जा रहे हैं आपको उनको भी पढ़ना है, मानचित्र पर आधारित जो प्रश्न बनाए जा रहे हैं आपको उनको भी पढ़ना है। लोक सेवा आयोग भर्ती परीक्षा कराता है, अब इसका पैटर्न चेंज हो गया है, ठीक ना। आइएगा हम आते हैं अपने सब्जेक्ट पर। अगर हम भूगोल विषय की बात आपसे करें तो भूगोल का यहाँ पर मैंने पाठ्यक्रम लिख रखा है। आपका जो सिलेबस है उस सिलेबस में स्पष्ट शब्दों में लिखा हुआ है विश्व भूगोल तथा भारत का भूगोल एवं संसाधन, प्राकृतिक संसाधन। और प्राकृतिक संसाधन में यहां से वो आपसे भारत की खनिज संपदा, भारत के खनिज संसाधन पूछता है। प्रीलिम्स की परीक्षा में एक क्वेश्चन पूछा गया था कोयला से संबंधित, सोन नदी घाटी में कहां से कोयला मिलता है, गोदावरी नदी घाटी में कहां से कोयला मिलता है, ठीक ना, आपकी दामोदर नदी घाटी में कहां से कोयला मिलता है। तो इस प्रकार खनिज संसाधनों से एक क्वेश्चन पूछा गया था पीसीएस प्रीलिम्स में। उसके अलावा भारतीय भूगोल से भी क्वेश्चन पूछे गए और भारतीय भूगोल से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वह मानचित्र पर आधारित थे, मानचित्र पर आधारित थे। विश्व भूगोल से भी क्वेश्चन पूछे गए, वह भी मानचित्र पर आधारित थे। एक क्वेश्चन पूछा गया था विश्व भूगोल से, मध्य एशिया के पांच देश हैं मध्य एशिया में, और उन पांच देशों में से चार देशों को लिखा गया था मध्य एशिया के, और उनके सामने उनकी राजधानियां लिखी थी। मिलान करना था, सही सुमेल करना था, किस देश की राजधानी कौन सी है, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, आपका किर्गिस्तान, इस प्रकार से चार देश थे और उनके सामने उनकी राजधानियां लिखी थी, आपको मिलान करना था। तो विश्व भूगोल से भी क्वेश्चन पूछे गए। भारतीय भूगोल में एक क्वेश्चन पूछा गया, अगर हम मानचित्र की बात करें, पांच सॉरी चार उसने पर्वत श्रृंखला या पठारों के नाम दिए। एक पठार, उसमें छोटा नागपुर का पठार, एक पहाड़ी है महादेव पहाड़ी, और दो पर्वतों के नाम दिए गए मैकाल पर्वत और विंध्याचल पर्वत। और आपसे पूछा गया कि इन चारों को पश्चिम से पूरब के क्रम में व्यवस्थित कीजिएगा। तो पश्चिम से पूरब के क्रम में आपको व्यवस्थित करना है। क्वेश्चन हम लोग आपको क्वेश्चन भी कराएंगे जो प्रीवियस ईयर में आपसे लोक सेवा आयोग ने जो प्रश्न पूछे हैं। हमारी स्ट्रेटजी ये रहेगी कि हम जैसे ही कोई टॉपिक आपको कंप्लीट करा देंगे, मान लीजिएगा मैं भारत का भूगोल पढ़ा रहा हूं और भारतीय भूगोल में आज मैंने आपको भारत के भौतिक प्रदेश समझाए, पर्वत, पठार, मैदान, नदी, घाटियां, ये सब मैंने पढ़ाया आपको। तो उनसे संबंधित जो हमारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उनको हम आपको सॉल्व कराएंगे कि कहां कहां से कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस प्रकार से आपको इनका आंसर देना है। यही तरीका हमारा विश्व भूगोल में भी रहेगा। उसके बाद भारतीय कृषि, उसने अलग से लिखा है भारतीय कृषि, व्यापार एवं वाणिज्य। तो भारतीय कृषि, व्यापार और वाणिज्य से देखा जाए तो यहां पर पीसीएस में इस बार तो यहां से क्वेश्चन नहीं आए हैं, लेकिन हम ये भी नहीं कह सकते हैं कि BEO की परीक्षा में यहां से क्वेश्चन नहीं आएंगे, हो सकता है आज है, हमें पढ़ना है। उसके बाद जनसंख्या देखा जाए तो जनसंख्या से भी प्रीलिम्स में कोई प्रश्न नहीं आया है, लेकिन हम ये भी नहीं कह सकते हैं कि नहीं आएगा, हो सकता है अगली बार पूछ ले। पारिस्थितिकी, उसने एक केवल शब्द लिख दिया पारिस्थितिकी, तो यहां पर केवल आपको पारिस्थितिकी को नहीं पढ़ना है, यहां पर पूरा का पूरा आपको एनवायरमेंट पढ़ना है, एनवायरमेंट साइंस पढ़ना है, ecology, ecological system, biodiversity, pollution, जितना भी कुछ है सब आपको पढ़ना है। तो पर्यावरण, साथ ही साथ नगरीकरण। अगर हम प्रीलिम्स 2019 की बात करते हैं तो कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया, लेकिन आगे पूछे जाने की संभावना है, तो हम प्रत्येक बिंदु को कवर करेंगे। इतना मेरे द्वारा आपको कराया जाएगा कंप्लीट। आप इस चैनल के अगर स्टूडेंट हैं, इस इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट हैं, तो आप मेरा चेहरा बखूबी पहचानते होंगे। यहां पर भूगोल और पर्यावरण का स्टेटमेंट मेरे द्वारा ही कंप्लीट कराया जाएगा। साथ ही साथ यूपी स्पेशल हम दो लोगों के द्वारा आपको पढ़ाया जाएगा। मैं आपको डिस्क्रिप्टिव रूप में पढ़ाऊंगा और रवि तिवारी सर आपको करंट अफेयर्स से जोड़कर पढ़ाएंगे यूपी स्पेशल। तो आपको भयभीत होने की कोई आवश्यकता नहीं है। पूरा का पूरा सिलेबस, वो प्री हो या मेंस हो, पूरा का पूरा सिलेबस हम लोग आपको कंप्लीट कराएंगे। आज से ही हम आपकी तैयारी शुरू करा देते हैं। सीधा सीधा आते हैं हम और यहां से स्टार्ट करते हैं जहां से प्रश्नों की संख्या सर्वाधिक बनती है। नाम है भारत का भूगोल। तो हम भारतीय भूगोल से प्रारंभ करते हैं और अगर हम भारतीय भूगोल से प्रारंभ करें तो भारतीय भूगोल में हम पहला टॉपिक उठाएंगे। बहुत मैं मान के चल रहा हूं कि आप यहां पर हैं और ये बॉटम है, मैं मान के चल रहा हूं आप यहां पर है या बॉटम है और यहां पर आपकी BEO की परीक्षा है और BEO की परीक्षा के ऊपर आपका पीसीएस का एग्जाम है। तो चूंकि दोनों परीक्षाएं लोक सेवा आयोग के द्वारा संचालित की जाएंगी तो हम आपको केवल यहां तक नहीं लेकर आएंगे, हम आपको यहां तक लेकर आएंगे। मतलब हम आपकी तैयारी बॉटम से उठाकर पीसीएस प्रीलिम्स 2020 तक कराएंगे। चूंकि ये परीक्षा भी 2020 में होनी है, ये आपके लिए खुशखबरी है। 2020 की ये पहली परीक्षा होगी लोक सेवा आयोग के द्वारा, जिसमें प्रारंभिक परीक्षा मेंस भी होने हैं 2016 में कही, लेकिन प्रारंभिक परीक्षा पहली अच्छी परीक्षा मानी जाएगी। उसके बाद पीसीएस मिलेगा हमको जून जुलाई तक, ठीक ना। तो हम मान के चल रहे हैं कि आप बॉटम पर हैं और हम आपको केवल BEO तक नहीं बल्कि हम आपको पीसीएस 2020 के लिए भी तैयार करेंगे, ठीक ना। सीधे सीधे, ठीक ना। आइएगा अपनी बात पर आते हैं और पहला टॉपिक पढ़ते हैं हम, भारत का भूगोल में भारत का परिचय, इंट्रोडक्शन ऑफ इंडिया। भारत का परिचय, इंट्रोडक्शन ऑफ इंडिया, इसको हम लोग समझेंगे, ठीक ना। इसको समझिएगा कैसे क्वेश्चन पूछते हैं। भूगोल एक ऐसा सब्जेक्ट है, अगर आप ईमानदारी से पढ़ेंगे और मेरे द्वारा पढ़ेंगे तो मैं मानचित्र का आपको भली भांति बोध करा दूंगा, भली भांति मानचित्र को आपको समझा दूंगा, ठीक ना। भूगोल करंट अफेयर्स में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, इस बात को याद रखिएगा। करंट अफेयर्स में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला सब्जेक्ट भारतीय भूगोल और विश्व का भूगोल। कहीं पर भी कोई दुर्घटना घट जाती है, कोई घटना घटती है, मानचित्र में आपसे पूछ लिया जाता है। अभी हाल ही में आज ही की न्यूज है, कोप 25 का आयोजन किया गया, आपसे पूछ लिया जाएगा कौन से शहर में किया गया, क्या होता है, ये करंट का टॉपिक है, कौन से शहर में हुआ, ये भूगोल का है, ये भूगोल का है, ठीक ना। ऐसे ही पीसीएस एक परीक्षा में एक क्वेश्चन और पूछा गया था, यूनेस्को के संदर्भ में वो क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक ना। तो भूगोल को हमें ना केवल सब्जेक्ट बल्कि करंट अफेयर्स के दृष्टिकोण से भी पढ़ना है, ठीक ना। चलिए भारतीय भूगोल में भारत का परिचय की बात करें तो भारत के परिचय में सबसे पहले हम देखेंगे भारत की स्थिति को। भारत की स्थिति क्या है, तो भारत की स्थिति को हम कहां पर देखेंगे, तो भारत की स्थिति को हम दो स्थानों पर देखना चाहेंगे। भारत की स्थिति को सबसे पहले हम महाद्वीप में देखना चाहेंगे कि हमारा भारत देश महाद्वीप में कहां पर है या किस महाद्वीप में है। और दूसरा, हम भारत को देखना चाहेंगे ग्लोब पर, globe G L O V E, globe यानी पृथ्वी का सूक्ष्म रूप या पृथ्वी का छोटा रूप, उसको हमने क्या नाम दे दिया, उसको हमने नाम दे दिया ग्लोब। तो अगर हम महाद्वीप की बात कर रहे हैं, ये बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन है कि ये भारत किस महाद्वीप में है, ये बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन है, आमतौर पर ये हर कोई जानता है, मैंने सीधा सीधा लिख दिया भारत एशिया महाद्वीप में है। लेकिन इसके बाद जो क्वेश्चन पूछूंगा वो डिफिकल्ट है, भारत एशिया महाद्वीप में तो है, लेकिन एशिया महाद्वीप में कहाँ? एशिया महाद्वीप में भाई कहाँ? उत्तर एशिया में, यानी एशिया महाद्वीप के उत्तरी भाग में, एशिया महाद्वीप के पश्चिमी भाग में, एशिया महाद्वीप के पूर्वी भाग में, या एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में, या मध्य भाग में। ये तो पाँच मुख्य दिशाएँ हो गई। अब उसी में हम और दिशा बना देंगे, नॉर्थ ईस्ट में, एशिया के नॉर्थ ईस्ट में, एशिया के साउथ ईस्ट में, एशिया के साउथ वेस्ट में, एशिया के नॉर्थ वेस्ट में। कहां पर है? नौ दिशाओं में से। तो मानचित्र में देख लेते हैं हम लोग, मानचित्र में देख लेते हैं। ये रहा हमारा एशिया, एशिया का मानचित्र है और एशिया के मानचित्र में ये भारतीय भूगोल के साथ साथ विश्व भूगोल भी पढ़ा रहे हैं हम आपको। ऊपर वाली दिशा बाबू हमेशा याद रखिएगा उत्तर है, और उत्तर एशिया के अंतर्गत आपका रूस, आपका मंगोलिया और चीन आता है। आगे वाली दिशा आपकी पूरब है, पूरब में यहाँ पर उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया, आपका जापान, ये सब आ जाएगा। नीचे वाला भाग ये दक्षिण है, यहाँ पर भारत है, बांग्लादेश, ये सारे आ जाएंगे, और पीछे वाला भाग ये आपका पश्चिम एशिया है। ये तो हो गया। इसके बीच में यहाँ पर आपका कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर आपका मध्य एशिया हो जाएगा। तो हमने पांच ही डायरेक्शन बनाई, मतलब अगर आप इस मानचित्र में स्पष्ट रूप से देखेंगे तो हमें अपना भारत, यानी हमारा देश भारत, ये रहा भारत एशिया महाद्वीप की किस दिशा में दिखाई दे रहा है आपको? दक्षिण में। तो हम कहेंगे भारत एशिया महाद्वीप के दक्षिण भाग में। महाद्वीप पूछे तो एशिया, और अगर पूछे कि किस भाग में, तो एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में है, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे एशिया महाद्वीप में कहां पर है, सॉरी एशिया महाद्वीप में यह कहां पर है, तो एशिया महाद्वीप में हो जाता है दक्षिण में। तो एशिया महाद्वीप के किस भाग में है, तो एशिया महाद्वीप के दक्षिण भाग में, एशिया महाद्वीप के दक्षिण भाग में है। तो एशिया महाद्वीप के दक्षिण भाग में ऐसा थोड़ी ना कि भारत अकेला होगा, भारत के अलावा अन्य कई सारे देश भी हैं। तो भारत तो एक हो गया और भारत के साथ साथ अन्य देश भी हैं। तो भारत और भारत के अतिरिक्त सात देश और हैं जो आपके एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में है। तो इन देशों की संख्या कितनी हो जाती है, तो इन देशों की संख्या हो जाती है आठ। आठ देशों में एक भारत है और सात अन्य देश हैं। कौन से सात अन्य देश हैं हम अभी आपको समझाएंगे। ये जो एशिया महाद्वीप या एशिया महाद्वीप के दक्षिणी भाग में जो आठ देश हैं, इन आठ देशों ने मिलकर अपना एक संगठन बना लिया और इस संगठन को एक नाम दे दिया गया और इस संगठन को एक नाम दे दिया गया सार्क। सार्क बोलते हैं हिंदी में इसको हम दक्षेस बोलते हैं। सार्क या हिंदी में हम इसको क्या बोलते हैं, हिंदी में इसको हम दक्षेस बोलते हैं। दक्षेस, दक्षेस की अगर हम बात करें तो दक्षेस का फुल फॉर्म है दक्षिण एशिया या एशियाई बोल देते हैं, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय क्षेत्रीय सहयोग संगठन, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। ये दक्षिण इसका फुल फॉर्म है South Asia Association of Regional Corporation English में, ठीक ना। ये एशिया महाद्वीप के दक्षिण में जो आठ देश हैं उनका के संगठन है। इन आठ देशों को याद रखने की एक ट्रिक है, मैं आपको ट्रिक सिखा देता हूं। M B B S, MBBS doctor बनाए जाते हैं एमबीबीएस से, और डॉक्टर का आकार होता है रोगी के या जो बीमार व्यक्ति है उसके इलाज का निवारण करना, और इलाज को इंग्लिश में पी ए I N कहा जाता है, पेन कहा जाता है। तो ये दक्षिण एशिया के हमारे आठ देश हैं। यहां पर एम से अर्थ है मालद्वीप से, एम से अर्थ क्या है, मालद्वीप है, ठीक ना। बी से अर्थ क्या है यहां पर, बी से अर्थ यहां पर भूटान है, यहां पर बी से अर्थ है तो यहां पर बी से अर्थ बांग्लादेश है, बांग्लादेश। यहां पर एस, एस का अर्थ है यहां पर श्रीलंका, पी का अर्थ पाकिस्तान, ए का अर्थ अफगानिस्तान, आई का अर्थ भारत यानी नई भारत, आई से इंडिया, और एन का अर्थ यहां पर है, या एन का यहां पर अर्थ है, एन का अर्थ क्या है, तो एन का अर्थ यहां पर है नेपाल, एन का अर्थ क्या है, नेपाल। तो ये दक्षिण एशिया के आठ देश हैं, मामूली सी ट्रिक है, तुरंत आपको याद हो जाएगी। M B B S P A I N, तो दक्षिण एशिया के आठ देशों की ट्रिक है, आपको याद रखना है। अब वो कई बार क्या होता है, यहीं से क्वेश्चन बना सकता है, चार देश निकाल लेगा यहां से और उनके सामने उनकी राजधानियां लिख देगा और पूछेगा कि बताइए कौन सा मेल है और कौन सा सुमेल नहीं है। तो अगर हम बात करें राजधानियों की, तो मालदीव की राजधानी माले है, भूटान की राजधानी थिम्पू है, ठीक ना, बांग्लादेश की राजधानी ढाका है, श्रीलंका की राजधानी जयवर्धनेपुर है, पहले को, कोलंबो थी, अब श्री जयवर्धनेपुर है। पाकिस्तान की राजधानी, तो पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है। अफगानिस्तान की राजधानी, तो अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है। भारत की राजधानी बताने कोई आवश्यकता नहीं है, न्यू दिल्ली, नई दिल्ली। और नेपाल की राजधानी, नेपाल की राजधानी आपकी काठमांडू, ठीक ना। अब मैं थोड़ा इससे अन्य चीजें, इससे हट के, सिलेबस से हटकर आपसे दो मिनट आपका लेना चाहूंगा कुछ चीजें समझाने के लिए। सिविल की अगर आप तैयारी करते हैं या कोई भी परीक्षा की आप तैयारी करते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण बात ये होती है आप नोट्स कैसे बनाते हैं। मैं पढ़ाई से हटके कुछ चीजें आपको बताना चाहता हूं ताकि आपको एक ही बार नोट्स बनाना पड़े। ये मैं आज इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अभी मेरे साथ दो दिन पहले एक घटना घटित हुई। हमारा पुराना स्टूडेंट है, हमसे लगभग वो 2017 में पढ़े हुए थे भूगोल, और कल या कल या एक दिन पहले उसके हमारी उनकी मुलाकात हो गई। वो मेरे ही स्टूडेंट हैं, मुझसे ही पढ़े हैं, सिलेक्टेड भी हैं, डीआरएमओ ऑफिस में सिलेक्टेड हैं वो।
उनका एक, एक उनका प्रश्न था मुझसे कि सर दोबारा आपसे पढ़ना बड़ा मजा आता है। हमने कहा चलिए कोई बात नहीं, बैच होगा हम आपको अनाउंस करेंगे। बोले सर नोट्स कैसे बनाएं, आपके पुराने नोट्स थे बहुत अच्छे थे सर, दोबारा से नोट्स बनाने हैं। भाई ऐसा क्या है कि मैं पहले भी यही पढ़ाया था, आज भी यही पढ़ा रहा हूं। पहले बस अंतर इतना था कि पहले भारत में उनतीस राज्य हुआ करते थे, अब अट्ठाईस राज्य है। ए करंट है और आप लोग इस प्रकार से नोट बनाइएगा कि उसमें थोड़ी सी गुंजाइश रहे, अगर कोई बिंदु आपको शामिल करना है तो भी बिंदु आप शामिल कर सके। एक ही बार नोट्स बनाइए, कई बार नोट्स नहीं बनाने हैं। तो मैंने उसको सुझाव दिया कि बाबू एक काम करो, तुम उन्हीं नोट को देखकर एक दूसरा नोट्स बनाओ, लेकिन एक चीज करना, मान लीजिएगा ये आपका पेज है, मान लीजिएगा ये आपका पेज है, जैसे अगर आप लोगों में से कोई किसी ने कभी पीसीएस या आईएएस का एग्जाम लिखा हो मेंस, या फिर पीसीएस आईएएस का आपने किसी पीसीएस टॉपर की या कोई भी पीसीएस सिलेक्टेड बंदा हो उसकी आपने कॉपी देखी हो, तो पीसीएस में आपकी जो कॉपी होती है वो इस प्रकार से बनाई जाती है, ठीक ना। इतना पेज ये ब्लैंक रहता है, लाइनिंग होती है, आपको इस वाले भाग में लिखना होता है, यहां पर आपको लिखना होता है। स्पेस इसलिए दिया जाता है, आपकी कॉपी को कई सारे लोग चेक करेंगे, कई सारे आपके एग्जामिनर चेक करते हैं, तो आ, क्या कमी है क्या सही है वो आ, सब लोग अपना मत लिखते हैं उसमें। लेकिन हम आपको ये नहीं कहेंगे कि आप ऐसा करिए, आप इसी के हूबहू इसी के समान एक चीज करिएगा। मान लीजिएगा ये आपके पास आपकी कॉपी का एक पेज है, आप इसमें एक तिहाई भाग छोड़ दीजिएगा। अगर एक तिहाई छोड़ दिए तो बच्चा कितना भाई, दो तिहाई। आप एक तिहाई भाग को छोड़ दीजिएगा, इसको ब्लैंक लेने रहने दीजिएगा, स्केल से यहां पर आप लाइनिंग कर लीजिएगा। आप केवल इस इतने भाग में ही नोट्स बनाइएगा, इतना भाग खाली रहने दीजिएगा। प्रत्येक पेज में आपको ऐसा ही करना है। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं, मान लीजिएगा कल के दिन आपको उसी से संबंधित, उसी विषय से संबंधित कोई न्यूज मिल जाती है, करंट का मुद्दा मिल जाता है, आप कहां मेंशन करेंगे? तो आप लोग बड़ा अच्छा आंसर देते हैं, सर हम कॉपी के पीछे मेंशन कर लेंगे। कॉपी के पीछे तो मेंशन कर लेंगे, लेकिन मुझे ये बताइएगा कि जब आप इसको पढ़ रहे होंगे, इस न्यूज को, इस जो नोट्स है आपका, जब आप इसको पढ़ रहे होंगे तो क्या आपको ये याद रहेगा कि इसके, इससे संबंधित कोई प्रश्न, इससे संबंधित कोई न्यूज, इससे संबंधित कोई वाक्य मैंने कॉपी के पीछे लिख रखा है? नहीं रहेगा, सौ प्रतिशत आपको नहीं रहेगा। आप जिस चीज को रोज देखते हैं वो आपको याद हो जाएगी, लेकिन आप जिसको दो चार साल के बाद देखेंगे उसको आप याद नहीं कर पाएंगे, ठीक ना। अब मान लीजिएगा मैंने पहले भारतीय भूगोल में पढ़ाया था, एक नोट लगाया था मैंने, जो भी पुराने स्टूडेंट है आप बता सकते हैं फीडबैक के माध्यम से, मैंने लिखाया था कि नोट में कि भारत में वर्तमान समय में उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित राज्य हैं। नवीनतम रूप, नवीनतम राज्य के रूप में तेलंगाना का निर्माण आंध्र प्रदेश को पृथक करके दो जून दो हज़ार चौदह को किया गया।
मैंने लिखाया कि नोट करके कि वर्तमान में भारत में 29 राज्य और सात केंद्र शासित राज्य, अभी आंकड़ा बदल गया। अब क्या हो गया, अब नोट करके मैं अब लिखाऊँगा आपको कि नोट करके लिखिए बाबू कि वर्तमान में भारत में कितने राज्य हैं, 28 राज्य और 9 केंद्र शासित राज्य हैं। पहले मैंने लिखाया था कि भारत का सबसे उत्तरी, पहले मैंने लिखाया था कि भारत का सबसे उत्तरी केंद्र शासित राज्य, ये तो थे नहीं, ये दोनों तो राज्य हैं। तो पहले मैं लिखाता था भारत का सबसे उत्तरी केंद्र शासित राज्य चंडीगढ़ है, ये रहा चंडीगढ़। लेकिन अब मैं लिखाऊँगा कि भारत का सबसे उत्तरी राज्य लद्दाख है, बदल गया। तो कहां लिखेंगे ये बात, जिनको मैंने पिछले पहले पढ़ाया था उनको क्या करना है, उनको जहां पर मैंने स्पेस छोड़ने के लिए कहा था, अगर आपने वहां स्पेस छोड़ा होगा तो वहीं पर इन चीजों को मेंशन कर लेना, आपका नया नोट्स तैयार। स्मार्ट स्टडी करिए, स्मार्ट स्मार्ट बनिएगा, स्मार्ट स्टडी करेंगे तो निश्चित रूप से सक्सेस मिलेगी आपको, ठीक ना। पहले मैं लिखाता था कि भारत का सबसे उत्तरी केंद्र शासित राज्य चंडीगढ़ है, अब मैं लिखाऊँगा लद्दाख है। पहले मैं लिखाता था कि जम्मू कश्मीर किसको स्पर्श करता है, पाकिस्तान को, अफगानिस्तान को, चीन को। अब मैं जम्मू कश्मीर कहूँगा, जम्मू कश्मीर पाकिस्तान को केवल स्पर्श करता है, ना अफगानिस्तान को स्पर्श करता है, ना चाइना को स्पर्श करता है। अब मैं कहूँगा कि लद्दाख भारत का एक ऐसा केंद्र शासित राज्य है जो तिब्बत यानी चीन को भी स्पर्श करता है, अफगानिस्तान को भी स्पर्श करता है, पाकिस्तान को भी स्पर्श करता है। चीजें बदल गई, तो चीजें बदल गई हैं, बदल गई हैं, यहीं से, सॉरी, चीजें बदल गई हैं, यहीं से आपका एग्जामिनर क्वेश्चनों को उठाएगा, यहीं से वो प्रश्न उठाता है जहाँ से चीजें बदलती हैं। जो पहले के क्वेश्चन उनको तो सबको ही जान रहा है कि भारत में अट्ठा उनतीस राज्य थे, सात केंद्र शासित राज्य थे, वो ये पूछे गए नहीं, वो बदल देगा। भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित राज्य बताइएगा। अभी भी पुछला वाला बैठे हैं अंडमान निकोबार, तो गलत हो जाएगा। कौन सा है? लद्दाख है, लद्दाख सही हो जाएगा। पूछेगा कि लद्दाख किस किस केंद्र शासित किस किस देश को स्पर्श करता है, आपको बताना पड़ेगा। एग्जाम पास हो जाएगा। स्मार्ट स्टडी करना है और स्मार्ट स्टडी हम आपको कराएँगे, ठीक ना। चलिएगा यहीं पर आ जाइए वापस, ठीक ना। तो भारत की स्थिति हमने महाद्वीप में देखी, किस महाद्वीप में? एशिया महाद्वीप में। एशिया महाद्वीप के किस भाग में? दक्षिणी भाग में। दक्षिण एशिया में देशों की संख्या कितनी है? आठ है। दक्षिण एशिया में देशों की संख्या कितनी है? आठ है। दक्षेस, इन आठ देशों का संगठन है वो, वो दक्षेस है, South Asia Association of Regional Corporation, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। अगर कोई संगठन है, अब मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, इस संगठन का निर्माण कब किया गया, स्थापना कब हुई, वर्तमान जब इसकी स्थापना हुई थी उस समय इसके प्रथम अध्यक्ष का नाम क्या था? प्रेसिडेंट, ठीक ना। उसके बाद अगला पूछ सकते हैं कि वर्तमान में इसका अध्यक्ष कौन है? करंट है। अगला पूछ लेगा कि इसका मुख्यालय कहाँ है, तो तीन क्वेश्चन आपको करने, चौथा मैं बता दे रहा हूं। दक्षेस का मुख्यालय जो है वो नेपाल की राजधानी काठमांडू में है। दक्षेस का मुख्यालय कहां पर है? नेपाल की राजधानी काठमांडू में दक्षेस का मुख्यालय है। हो गया क्वेश्चन। तो करंट को भी साथ में लेके हुए चलना है, तभी ये परीक्षा पास कर पाएंगे, ठीक ना। आइएगा हम ग्लोब पर देखते हैं, ग्लोब पर हमारे भारत की स्थिति क्या है, ग्लोब पर हमारा भारत कहां पर है, ठीक ना। तो अगर हम ग्लोब पर बात करते हैं तो आपके लिए ग्लोब बना देते हैं। ये आपका ग्लोब, इस ग्लोब पर क्षैतिज रूप से एक रेखा खींची जाती है और इस रेखा का मान जीरो डिग्री अक्षांश है। रेखा का नाम जीरो डिग्री अक्षांश है, ए मान है और नाम इसका विषुवत रेखा है। इसी को हम भूमध्य रेखा कहते हैं। इसी को क्या नाम दिया जाता है? भूमध्य रेखा। और इसी को इंग्लिश में हम कहते हैं इक्वेटर। ये इक्वेटर शब्द जो है, ये इक्वेटर शब्द एक शब्द से मिलकर बना है या इसकी उत्पत्ति एक शब्द से हुई है जिसका नाम है इक्वल। और इक्वल का मतलब होता है दो बराबर भागों में विभाजित करना। इक्वल का अर्थ क्या होता है? इक्वल का अर्थ होता है दो बराबर भागों में विभाजित करना। तो एक ऐसी काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को क्षैतिज रूप से दो भागों में विभाजित करती है, ऊपर वाले भाग को नॉर्थ हेमिस्फीयर कहा जाता है और नीचे वाले भाग को साउथ हेमिस्फीयर। नॉर्थ हेमिस्फीयर को हम एन से रिप्रेजेंट करेंगे और साउथ हेमिस्फीयर को हम एस से रिप्रेजेंट करेंगे। एक उत्तरी गोलार्ध और दूसरा दक्षिणी गोलार्ध, ठीक ना। चलेगा, यहां पर एक रेखा है और कई सारी रेखाएं होती हैं, इनको अक्षांश रेखाएं बोलते हैं, जो क्षैतिज रूप से खींची जाती हैं। इस रेखा का मान साढ़े तेईस डिग्री है। यहां पर भी एक रेखा है और इस रेखा का भी मान साढ़े तेईस डिग्री है। दोनों में अंतर क्या है? इन दोनों रेखाओं में अंतर क्या है? तो इन दोनों रेखाओं में केवल एक ही अंतर है, ए वाली रेखा उत्तर में है और ए वाली रेखा दक्षिण में है। तो ये उत्तर में है तो हम यहाँ पर एन लगा देंगे, ये दक्षिण में इसलिए हम यहाँ पर एस लगा देंगे। तो ये एन हो गया, ये एस। तो जो साढ़े तेईस डिग्री एन है ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, यानी कर्क रेखा है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कौन सी रेखा है? कर्क रेखा। और जो साढ़े तेईस डिग्री एस है, ये साढ़े तेईस डिग्री एस जो है यह एक रेखा है और यह जो रेखा है इस रेखा का नाम है मकर रेखा। तो ये कर्क रेखा और दूसरी कौन सी रेखा है? तो दूसरी आपकी मकर रेखा है, ठीक ना। भारत को समझते हैं। आमतौर पर यह बात हर कोई जानता होगा, नहीं जानते तो हम बता देते हैं कि भारत के बीचों बीच से एक महत्वपूर्ण रेखा गुजरती है और भारत के बीचों बीच से जो महत्वपूर्ण रेखा गुजरती है इस रेखा का नाम क्या है? तो भारत के बीचों बीच से एक रेखा गुजरती है, इस रेखा का नाम है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा।
भारत के बीचों बीच से एक रेखा गुजरती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यानी कौन सी रेखा? यानी कर्क रेखा। तो बताइएगा, यदि भारत के बीचों बीच से रेखा गुजरती कर्क रेखा, तो हमारा भारत कहाँ होना चाहिए? जहां पर कर्क रेखा होगी वहीं पर हमारा भारत होगा। और कर्क रेखा कहां पर है? तो कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री एन यानी एन में है, यानी उत्तरी गोलार्ध में है। तो अगर हम अपना भारत बनाएंगे तो अपना भारत हम ऐसा बना देंगे। बोलिएगा, कोई समस्या नहीं है ना? इंटरव्यू में पूछा गया क्वेश्चन है, टीजीटी पीजीटी के इंटरव्यू में पूछा गया क्वेश्चन है कि स्पष्ट कीजिएगा भारत उत्तरी गोलार्ध में है। एक अभ्यर्थी से पूछा गया क्वेश्चन है, स्पष्ट कीजिएगा भारत उत्तरी गोलार्ध में कैसे करेंगे? तो हम सिंपल से शब्दों में कहेंगे, चूंकि सर भारत के बीचों बीच से कर्क रेखा गुजरती है और कर्क रेखा का मान है साढ़े तेईस डिग्री एन, एन का मतलब है नॉर्थ, और नॉर्थ हमें इंडिकेट कर देता है कि भारत कहां पर है, उत्तरी गोलार्ध में है, ठीक ना। चलिएगा, तो अगर हम अक्षांश रेखा के आधार पर देखें, जीरो डिग्री अक्षांश या विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा के आधार पर देखें, तो उत्तर और दक्षिणी गोलार्ध में से भारत कहाँ है? तो जीरो डिग्री देशांतर रेखा के आधार पर यानी विषुवत रेखा के आधार पर हमारा भारत उत्तरी गोलार्ध में है। कहां पर है? उत्तरी गोलार्ध में। जिस प्रकार ए जीरो डिग्री अक्षांश होता है, उसी प्रकार एक और काल्पनिक रेखा होती है, और यह जो काल्पनिक रेखा है, और यह जो काल्पनिक रेखा है नॉर्थ पोल है ये, और ये कौन सा है? ये साउथ पोल है। उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव, तो उत्तर ध्रुव को दक्षिण ध्रुव से मिलाने वाली भी एक काल्पनिक रेखा होती है। इस रेखा का नाम है प्रधान यामोत्तर रेखा, प्राइम मेरिडियन लाइन, जो लंदन के ग्रीनविच शहर से होकर गुजरती है, विश्व के कई सारे देशों से होकर गुजरती है। अभी हमें देश नहीं पढ़ना है। इस रेखा का नाम तो प्रधान यामोत्तर रेखा है। अगर हम इसके मान की बात करते हैं तो इसका मान होता है जीरो डिग्री देशांतर। इसका मान क्या है? जीरो डिग्री देशांतर। यह भी पृथ्वी को दो भागों में बांट देती है। देशांतर यानी जीरो डिग्री देशांतर के आगे वाला भाग जो है ये पूर्वी गोलार्ध है, और पूर्वी गोलार्ध को हम ई से रिप्रेजेंट करेंगे। और इस ई का अर्थ क्या है? तो यहाँ पर जो ई का अर्थ है वो है ईस्ट, और पीछे वाले भाग यानी पश्चिमी गोलार्ध, पीछे वाले भाग को हम डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करेंगे। और यहाँ पर डब्ल्यू का अर्थ क्या है? तो यहाँ पर डब्ल्यू का अर्थ है वेस्ट यानी पश्चिम। तो आगे वाला पूर्वी गोलार्ध और पीछे वाला, तो पीछे वाला आपका पश्चिमी गोलार्ध, ठीक ना। अब अगर हम पूर्वी और पश्चिमी गोलार्धों में से देखें तो पूर्वी और पश्चिमी गोलार्धों में से भारत कहां पर है? पूर्वी और पश्चिमी गोलार्धों में से भारत कहां पर है? तो या तो पूरब में होगा या फिर कहां पर होगा, या तो पूरब में होगा या पश्चिम में होगा। आइए हम समझाते हैं आपको बड़े सिंपल से शब्दों में। हमेशा एक चीज को याद रखिएगा कि जीरो डिग्री देशांतर रेखा के आधार पर हम पूरे विश्व में समय की गणना करते हैं। किसकी गणना करते हैं? समय की गणना करते हैं। केवल एक आपको एक नियम बता देंगे, आप किसी भी देश को बता देंगे पूरब में या पश्चिम में है।
मैंने बोला आपसे कि ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा के आधार पर हम किसी भी देश की पूरे विश्व का समय का काउंटिंग करते हैं, समय की गणना करते हैं। यदि किसी, गौर करिएगा थोड़ा सा, यदि किसी देश का समय लंदन यानी ये रेखा जो है लंदन से होकर गुजरती है, ये रेखा कहां से होकर गुजरती है? रेखा लंदन से होकर गुजरती है। यदि किसी देश का समय लंदन के समय से आगे है, यदि किसी देश का समय लंदन के समय से आगे है तो वह देश पूर्वी गोलार्ध में होगा, और यदि किसी देश का समय लंदन के समय से पीछे है तो वह पश्चिमी गोलार्ध में होगा डेफिनेटली। ऐसा क्यों होता है मैं भी समझा देंगे अभी आपको। तो यहां पर मैं पहले लिख दूं, यदि किसी देश का समय आगे है, कहां के आगे है? लंदन से आगे है, तो वो निश्चित रूप से पूर्वी गोलार्ध में। और यदि किसी देश का समय लंदन के समय से पीछे है तो वह किस गोलार्ध में? तो वह पश्चिमी गोलार्ध में। बस इतनी सी बात याद रख लीजिएगा। अब आइएगा भारत का समय की बात करें तो सुना होगा कि भारत का समय लंदन के समय से साढ़े पांच घंटे आगे है। भारत का समय लंदन के समय से साढ़े पांच घंटे आगे है। कितने घंटे आगे है भैया? तो साढ़े पांच घंटे समय आगे है। अब मैंने अभी अभी आपको कहा था कि यदि किसी देश का समय आगे होगा तो निश्चित सी बात है वह किस गोलार्ध में होगा? वह पूर्वी गोलार्ध में होगा। यानी हमारा भारत देश पूरब और पश्चिम में से कहां पर होगा? तो हमारा भारत देश पूर्वी गोलार्ध में होगा। अब किसी भी देश का समय यदि लंदन के समय से आगे है तो वह पूर्वी गोलार्ध में क्यों होगा? क्योंकि सूर्योदय की घटना पूरब से घटती है। पूरब में सूर्य की किरणें पहले पड़ेंगी और पश्चिम में सूर्य की किरणें बाद में पड़ेंगी, इसलिए पूर्वी भागों का समय आगे होगा और पश्चिमी भागों का समय पीछे होगा। उदाहरण के तौर पर अगर हम भारत देश की बात करें, उदाहरण के तौर पर अगर हम भारत की बात करें तो भारत का यहाँ पर एक महत्वपूर्ण राज्य है जिसका नाम है अरुणाचल प्रदेश। ये अरुणाचल प्रदेश भारत के सबसे पूरब दिशा में है और यहाँ पर एक राज्य है जिसका नाम है गुजरात, यह भारत के सबसे पश्चिमी दिशा में है। आप जानते हैं और नहीं जानते हैं तो जानकर आश्चर्य होगा आपको कि अरुणाचल प्रदेश और गुजरात के समय में दो घंटे का अंतर है। अरुणाचल प्रदेश का समय गुजरात के समय से दो घंटे आगे होता है। दो घंटे नहीं, लगभग 116 मिनट, उसी को हम दो घंटे मान लेते हैं भाई। दो घंटे मतलब 120 मिनट, और यहाँ पे लगभग 116 मिनट ये निकल के आता है। तो हम चार मिनट का अंतर है, इसलिए हम पूरा लगभग दो घंटे बोल देते हैं। तो यहाँ का समय आगे है और यहाँ का समय पीछे है। हमने आपसे कहा था जो पूरब में होंगे उनका समय आगे और जो पश्चिम में होंगे उनका समय उनका समय पीछे। तो अगर आपसे पूछा जाए कि गोलार्ध में बताइएगा भारत की स्थिति क्या है, तो अक्षांश रेखा के आधार पर यानी विषुवत रेखा के आधार पर हम उत्तरी गोलार्ध में हैं और जीरो डिग्री देशांतर रेखा के आधार पर हम कहां पर हैं? जीरो डिग्री देशांतर यानी प्रधान या उत्तर रेखा के आधार पर हम पूरब में हैं। तो यहां पर हमने भारत अपना बना दिया। अब आपसे अगर अब आपको मैं पूरे पृथ्वी पर, ये हमारी पृथ्वी है, ये हमारी जीरो डिग्री रेखा है, जीरो डिग्री अक्षांश है, और यहाँ पर हमारा जीरो डिग्री देशांतर है, जीरो डिग्री देशांतर। तो अगर हम अपने भारत को बनाएं तो हम अपने भारत को यहाँ पर बनाएंगे। अगर उत्तर और दक्षिण में देखेंगे तो उत्तर और दक्षिण में देखेंगे तो हम उत्तर में हैं, और पूरब और पश्चिम में देखेंगे तो हम पश्चिम में हैं, सॉरी पूरब में हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा ग्लोब पर भारत की स्थिति क्या है, तो ग्लोब पर भारत की स्थिति उत्तर पूर्वी है। ग्लोब पर भारत की स्थिति क्या है, तो ग्लोब पर भारत की स्थिति उत्तर पूर्वी है, यानी उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में है। यहां से आपके एक से तीन क्वेश्चन यहां से मिल जाएंगे। एक दक्षिण से पूछ लिया जाता है, एक एशिया महाद्वीप के किस भाग में वहां से पूछ लिया जाता है, एक यहां पर पूछ लिया जाता है कि उत्तर और दक्षिण में से हम कहां पर है। तो तीन चार क्वेश्चन यहां से आपको मिल जाते हैं। जिस प्रकार आज मैंने आपको जितने एनर्जेटिक तरीके से पढ़ाया है, सारे टीचर आपको इसी प्रकार से पढ़ाएंगे और पूरा सिलेबस आपको इसी प्रकार ट्रिकों के माध्यम से, डायग्राम के माध्यम से आपको कंप्लीट कराया जाएगा, ठीक ना। तो संघर्ष जारी हो चुका है, ठीक ना। आप लोगों को आपकी मंजिल तक पहुंचाने का कार्य target alok ऑनलाइन इंस्टीट्यूट की ओर से प्रारंभ कर दिया गया है। आपको धीरे धीरे सारे टीचर्स आपसे जुड़ते जाएंगे। आपके चाहते रवि जी, सॉरी मैं रवि जी बोल गया, ravi sir आदरणीय है वो मेरे लिए। तो ravi sir यहाँ पर है नहीं, कुछ कारणवश वो अभी नहीं है, लेकिन वो दो तीन तारीख से आपसे जुड़ जाएंगे, आपसे कंटिन्यू हो जाएंगे। रीजनिंग को लेकर रीजनिंग का पार्ट सर ही आपको पढ़ाएंगे, ठीक है मित्रों। तो आज यहीं रखते हैं, इसके आगे कल मिलते हैं। Good night.